प्रिष्ट संख्या चोवालिस जो लिखना था वह लिखा गया अब खुलासा बात यह है कि एक बार शो और ड्यूटी का मुकाबिला कीजिए शिव शंभू के चिठ्थे बाल मुकुंद गुप्त जन्म सन 1865 ग्राम गुडियानी जिला रोह तक हरियाना प्रमुक संपादन अखवार एचुनार हिंदुस्तान हिंदी बंगबासी भारत मित्र आदी प्रमुक रचनाए शिव शंभू के चिठ्थे चिठ्थे और खत खेल तमाशा मृत्यू सन 1907 गुप्त जी की आरंविक शिक्षा उर्दु में हुई बाद में उन्होंग ने हिंदी सीखी विधिवत शिक्षा मिडल तक प्राप्त की मगर स्वाध्याएं से काफी ग्यान अरजित किया वे खड़ी बोली और आधुनिक हिंदी साहित्य को स्थापित करने वाले लेखकों में से एक थे उन्हें भारते इंदु युग और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी के रूप में देखा जाता है बालमुकुंद गुप्त राष्ट्रिय नौजागरन के सक्रिय पत्रकार थे उस दौर के अन्य पत्रकारों की तरह वे साहित्य स्रिजन में भी सक्रिय रहे पत्रकारिता उनके लिए स्वाधीनिता संग्राम का हथियार थी यही कारण है कि उनके लेखन में निर्भीकता पूरी तरह मौजूद है साथ ही उसमें व्यंग्य विनोद का भी पुट दिखाई पड़ता है उन्हों ने बांगला और संस्कृत की कुछ रचनाओं के अनुवाद भी किये वे शब्दों के अध्भुत पार्खी थे अनस्थित्ता शब्द की शुद्धता को लेकर उन्हों ने महावीर प्रसाद द्विवेदी से लंबी बहस की इस तरह के अन्य अनेक शब्दों पर उन्होंने बहस चलाई प्रिष्ट संख्या 45 विदाई संभाशन उनकी सर्वाधिक चर्चित व्यंग यत्रिती शिव शंभु के चिठ्थे का एक अंश है यह पार्ट वाई सराय करजन जो 1899 से 1904 एवं 1904 से 1905 तक दो बार वाई सराय रहे के शासन में भारतियों की स्थिती का खुलासा करता है कहने को उनके शासनकाल में विकास के बहुत सारे कारे हुए नए नए आयोग बनाए गए किन्तु उन सब का उद्देश शासन में गोरों का वर्चे स्थापित करना एवं साथ ही इस देश के संसाधनों का अंग्रेजों के हित में सर्वोत्तम उपयोग करना था हर स्तर पर करजन ने अंग्रेज़ों का वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश की वे सरकारी निरंकुष्टा के पक्षधर थे लिहाजा प्रेस की स्वद्मत्रता तक पर उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया अंतता कॉंसिल में मन पसंद अंग्रेज सदस्य न्यूक्त करवाने के मुद्दे पर उन्हें देश विदेश दोनों जगाहों पर नीचा देखना पड़ा शुब्द होकर उन्होंने इस्तिफा दे दिया और वापस इंग्लेंड चले गए पाठ में भारतियों की बेवसी, दुख एवं लाचारी को व्यंग्यात्मक धंग से लौड करजन की लाचारी से जोड़ने की कोशिश की गई है साथ ही यह दिखाने की कोशिश की गई है कि शासन के आतताई रूप से हर किसी को कष्ट होता है चाहे वह सामाने जनता हो या फिर लौड करजन जैसा वाइसरोय यह उस समय लिखा गया गद्य का नमूना है जब प्रेस पर पाबंदी का दौर चल रहा था ऐसी स्थिती में विनोध प्रियता, चुल बुलापन, संजीदगी, नवीन भाषा प्रयोग एवं रवानकी के साथ ही यह एक साहसिक गद्य का भी नमूना है